बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स। आज की वीडियो में मैं आपके साथ इंग्लिश अल्फ़ाबेट्स जो कि मैंने पिछली वीडियो में एल तक डिस्कस किए थे, आज मैं उससे अगले अल्फ़ाबेट्स को आपके साथ डिस्कस करूंगी और आपके साथ ये इन्फॉर्मेशन शेयर करूंगी कि जब हम राइटिंग स्किल की बात करते हैं तो लेटर्स की फॉर्मेशन के क्या असूल हैं और हमें इन असूलों को किस तरह फॉलो करना चाहिए ताकि बच्चों की जो राइटिंग स्किल है वो बेहतर हो सके और इसके साथ साथ वो अपनी psychomotor domain का इस्तेमाल सही कर सके। जैसा कि आप सब लोग जानते हैं कि covid 19 की वजह से स्कूल, कॉलेज, यूनिवर्सिटियाँ और इसके साथ साथ जो हमारे कोचिंग सेंटर्स हैं वो मुकम्मल तौर पर बंद हैं। तो आज की वीडियो में मैं आपके साथ ये शेयर करूँगी कि वो बच्चे जो कि अभी स्कूल जाना शुरू हुए हैं या वो बच्चे जो कि स्कूल नहीं जा रहे, उनकी राइटिंग स्किल को हम कैसे बेहतर कर सकते हैं। तो व्यूअर्स, हम देखते हैं एल से अगला लेटर। अब हम देखते हैं कि हमने स्मॉल लेटर एम को कैसे लिखना है। You will start from the middle and draw a standing line towards downward. Then you again go back to the middle and make a curve towards downward. Then you again go back to the middle and make a small curve in the same way, and this curve will be finished with a small curl towards right side. हमने स्मॉल लेटर एम को इस तरह लिखना है। अब हम देखते हैं कि हमने स्मॉल लेटर एन को कैसे लिखना है। आपने मिडल से स्टार्ट करना है और एक स्टैंडिंग लाइन जो है डाउनवर्ड ड्रॉ करनी है। इसके बाद आपने दोबारा मिडल पर वापस चले जाना है और एक स्मॉल कर्व डाउनवर्ड आपने ड्रॉ करना है with a small curve towards right side. तो ये हमारा स्मॉल एन को लिखने का तरीका है। अब हम देखते हैं हमने स्मॉल लेटर ओ को कैसे लिखना है। आपने मिडल से ही स्टार्ट करना है and draw a circle towards left side. इस तरह हमने स्मॉल लेटर ओ को लिखना है। अब हम देखते हैं हमने स्मॉल लेटर पी को कैसे लिखना है। You will start from the middle and draw a standing line towards downward. Then you again go back to the middle and draw a small circle.
ये हमारा स्मॉल पी को लिखने का तरीका है। अब हम देखते हैं हमने स्मॉल लेटर क्यू को कैसे लिखना है। You start from the middle and draw small c. Then again you go back to the middle and draw a standing line towards downward with the hook T. तो क्यू को लिखने का ये तरीका है। अब हम देखते हैं हमने स्मॉल लेटर आर को कैसे लिखना है। You start from the middle and draw a standing line towards downward. Then you again go back to the middle and draw a small curl towards right side. तो ये हमारा आर को लिखने का तरीका है। अब हम देखते हैं कि हमने स्मॉल एस को कैसे लिखना है। स्टार्ट फ्रॉम द मिडल और आपने स्विंग करना है लेफ्ट साइड पे और एक स्मॉल कर्व बनाना है। इसके बाद आपने स्विंग करना है राइट साइड पे और एक बैकवर्ड कर्व बनाना है। तो ये हमारा स्मॉल लेटर एस को लिखने का तरीका है। अब हम देखते हैं कि हमने स्मॉल लेटर टी को कैसे लिखना है। आपने मिडल से थोड़ा सा ऊपर से स्टार्ट करना है और एक स्टैंडिंग लाइन डाउनवर्ड ड्रॉ करनी है जो कि राइट साइड पर एक कर्ल के साथ ख़त्म होगी। इसके बाद दोबारा आपने जाना है मिडल पर वापस और एक स्लीपिंग लाइन ड्रॉ करनी है। तो ये हमारा स्मॉल टी को लिखने का तरीका है। अब हम देखते हैं स्मॉल लेटर यू को कैसे लिखना है। आपने मिडल से स्टार्ट करना है और आपने एक स्टैंडिंग लाइन जो है वो ड्रॉ करनी है जो कि राइट साइड पर एक स्मॉल कर्व के साथ ख़त्म होगी। इसके बाद दोबारा आपने मिडल पर वापस जाना है और एक स्टैंडिंग लाइन ड्रॉ करनी है जो कि एक राइट साइड पर छोटे कर्ल के साथ ख़त्म होगी। तो ये हमारा स्मॉल लेटर यू को लिखने का तरीका है। अब हम देखते हैं कि हमने स्मॉल लेटर वी को कैसे लिखना है। आपने मिडल से स्टार्ट करना है and you draw a slanting line towards downward. Then you again go back to the middle and draw a slanting line towards downward. तो ये हमारा स्मॉल लेटर वी को लिखने का तरीका है। अब हम देखते हैं कि हमने स्मॉल लेटर डब्ल्यू को कैसे लिखना है। You start from the middle and draw a slanting line towards downward. Then you again go back to the downward and draw a slanting line towards upward.
Uh, then you again draw slanting line towards downward and also draw another slanting line towards upward. तो स्मॉल लेटर W को लिखने का ये तरीका है। अब हम देखते हैं कि स्मॉल लेटर हमने X को कैसे लिखना है। You start from the middle and draw slanting line towards downward और ये राइट साइड पे होगी। इसके बाद आपने दोबारा मिडल पर वापस जाना है और draw a slanting line towards downward और ये लेफ्ट साइड पे होगी। तो ये हमारा X को लिखने का तरीका है। अब हम देखते हैं कि हमने स्मॉल लेटर Y को कैसे लिखना है। आपने मिडल से स्टार्ट करना है और एक standing line towards downward draw करना है जो कि राइट साइड पर एक कर्व के साथ ख़त्म होगी। इसके बाद आपने दोबारा मिडल पर वापस जाना है और एक स्टैंडिंग लाइन ड्रॉ करनी है जो कि टुवर्ड्स बॉटम साइड पे होगी और ये ख़त्म होगी एक छोटे से कर्ल के साथ। तो ये हमारा स्मॉल लेटर Y को लिखने का तरीका है। अब हम देखते हैं कि स्मॉल लेटर Z को कैसे लिखना है। हमने स्टार्ट करना है मिडल से and draw a sleeping line towards right side पर। इसके बाद हमने एक slanting लाइन लगानी है टुवर्ड्स लेफ्ट साइड और उसके बाद हमने जो कि हमारी slanting लाइन ख़त्म होगी डाउनवर्ड, हमने वहीं उसी पॉइंट से दोबारा एक स्लीपिंग लाइन लगानी है टुवर्ड्स राइट साइड। तो ये हमारा स्मॉल लेटर Z को लिखने का तरीका है। तो व्यूअर्स, आज की इस वीडियो में मैंने आपके साथ स्मॉल लेटर M से लेके Z तक लिखने का तरीका बताया है। मैं उम्मीद करती हूँ कि आपके लिए ये हेल्पफुल होगी और आप अपने बच्चों को इस सिलसिले में गाइडेंस दे सकेंगे कि उन्होंने लेटर्स की फॉर्मेशन कैसे करनी है। तो व्यूअर्स, अगली वीडियो में मैं आपके साथ इंशाल्लाह वॉवल्स और कॉन्सोनेंट्स को डिस्कस करूँगी। तो अगली वीडियो तक के लिए अल्लाह हाफिज़, शुक्रिया।